और Jharkhand विधानसभा चुनाव को लेकर यह बड़ी खबर है। September में Jharkhand विधानसभा चुनाव की घोषणा संभव है। 10 September के बाद कभी भी तिथियों की घोषणा संभव है और हरियाणा, महाराष्ट्र, जम्मू कश्मीर के साथ जो चुनाव है वो भी संभव बताया जा रहा है। तो ये बड़ी खबर है। Jharkhand विधानसभा चुनाव जो 10 September के बाद कभी भी तिथियों की घोषणा हो सकती है और इसके अलावा हरियाणा, महाराष्ट्र, जम्मू कश्मीर का जो चुनाव है वो भी साथ साथ कराया जा सकता है। तो हाल ही में लोकसभा का चुनाव संपन्न हुआ है और लोकसभा का चुनाव खत्म होने के साथ ही Jharkhand में विधानसभा चुनाव की जो तारीखों की जो सुगबुगाहट है काफी तेज हो गई है। 10 September के बाद तिथियों का ऐलान संभव बताया जा रहा है। भारत निर्वाचन आयोग इसकी घोषणा कर सकता है। September के महीने में 10 September के बाद तिथियां आ सकती हैं। चुनावी मोड में पार्टियां भी दिख रही है। लोकसभा चुनाव के बाद जैसा कि देखा जा रहा है लगातार सभी पार्टियों की तरफ से Jharkhand में निश्चित तौर पर चाहे वो बीजेपी हो या फिर जेएमएम हो या फिर आजसू हो या फिर कांग्रेस समीक्षा बैठक कर रही है। और इसी खबर पर अधिक जानकारी देने के लिए हमारे साथ रांची से संवाददाता संतोष हमारे साथ जुड़ चुके हैं। संतोष, ये बड़ी खबर है क्योंकि हाल ही में लोकसभा चुनाव संपन्न हुए और अब विधानसभा चुनाव की जो तारीख है उनकी जो सुगबुगाहट है वो भी देखने को मिल रही है। क्या ये माना जाए कि 10 September के बाद तिथियों का ऐलान हो सकता है? अगर हो सकता है तो फिर तमाम जो राजनीतिक पार्टियां हैं Jharkhand में, क्या वो चुनावी मोड में है, चुनाव के लिए कितनी तैयार दिख रही हैं?
देखिए, लगातार जब लोकसभा का चुनाव समाप्त हुआ उसके बाद हर पार्टियां चुनाव के विधानसभा में जुट गई है। दिखाना चाहेंगे हम अभी कैमरामैन सूर्यकांत तिवारी जी से कहेंगे कि जो विधानसभा, इसी विधानसभा का चुनाव को 10 September के बाद चुनाव का घोषणा का उम्मीद है। Jharkhand के साथ जो चार स्टेट हैं, चाहे हरियाणा की बात करें, चाहे महाराष्ट्र की बात करें, जम्मू कश्मीर के, उसके साथ Jharkhand का भी चुनाव होगा। तो उसको लेकर हर पार्टियां, चाहे जेएमएम की बात करें, चाहे कांग्रेस की बात करें, चाहे बीजेपी की बात करें, सब पार्टियां जुट गई है। क्योंकि कुछ दिन पहले जो Jharkhand प्रभारी बीजेपी बनाई थी, शिवराज सिंह पूर्व मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश और असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा दौरा किए हैं और बैठक किए हैं कि कैसे महाराष्ट्र, जो छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश और राजस्थान में मॉडल अपनाया गया था, उस मॉडल को अपनाकर अपनाकर हम इक्यासी विधानसभा में अपने जीत दर्ज करें और Jharkhand में बीजेपी की सरकार हो। वही जेएमएम पार्टी और कांग्रेस और आरजेडी गठबंधन फिर से हेमंत सोरेन के चेहरा पर मुख्यमंत्री का फेस हेमंत सोरेन रहेंगे। फिलहाल हेमंत सोरेन जेल में बंद है, लेकिन जो स्थिति है कि लगातार जो हेमंत सोरेन कांग्रेस पार्टी या आरजेडी हो, लगातार जो जो बीजेपी हो लगातार लगातार रणनीति बना रही है कि कैसे हम अपने सहमात का खेल शुरू हो गया है। वहीं चुनाव आयोग एक्टिव मोड में है कि 10 सितंबर के पहले अंतिम सप्ताह में इसकी घोषणा की जा सकती है। तो कहीं ना कहीं सभी पार्टियां एकजुट होकर चुनाव लड़ना चाह रही है, चाहे वो महागठबंधन की बात करें चाहे बीजेपी की बात करें, सभी लोग इस चुनाव के चक्रव्यूह को भेदने के लिए, चाहे वो बीजेपी के पास, बीजेपी के पास अपने समीकरण बैठाए, चाहे आंसू और बीजेपी के साथ गठबंधन में कैसे चुनाव लड़े, वही जेएमएम और कांग्रेस और आरजेडी इस गठबंधन के साथ चुनाव, क्योंकि हेमंत सोरेन ही पेश होंगे, तो कहीं ना कहीं बीजेपी फिर से आदिवासियों को अपनी ओर, क्योंकि जो लोकसभा का परिणाम हुआ उसमें मात्र 9 सीट बीजेपी जीत पाई है और 6 सीट विधानसभा महागठबंधन। तो कहीं ना कहीं राकेश जो स्थिति है कि लगातार जो दोनों पार्टियां अपने अपने जीत के लिए रणनीति बना रही हैं। जी राकेश।
जी बिल्कुल, ये आज जो तस्वीरें दिख रही हैं संतोष, एक तरफ तो जेएमएम के तरफ से दो चेहरे दिख रहे हैं, एक तो पूर्व सीएम हेमंत सोरेन और उनकी पत्नी कल्पना सोरेन, जो कि अब चुनावी मैदान में पूरी तरह से एक्टिव नजर आ रही है। बात अगर बीजेपी की कर लेते हैं तो क्या लगता है बीजेपी किसके नेतृत्व में चुनाव लड़ेगी, बीजेपी के पास कौन सा चेहरा है?
देखिए, जो स्थिति है कि अभी जब हम हम लोग ने जब जो Jharkhand प्रभारी बनाए गए थे पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और सह प्रभारी जो असम असम के मुख्यमंत्री हैं उनको, और प्रभारी लक्ष्मीकांत भाई, उनका साफ कहना है कि हम लोग रणनीति पर चुनाव लड़ेंगे। बीजेपी किसी मुख्यमंत्री चेहरा पर अभी मुख्यमंत्री के चेहरा घोषणा नहीं की है, लेकिन वही हेमंत जेएमएम और महागठबंधन कटाक्ष करती है कि जब चेहरा ही नहीं है तो किस पर आप चुनाव लड़ेंगे। तो कहीं ना कहीं जो सहमात का खेल है, अब देखना होगा कि ये काशी विधानसभा का जो चक्रव्यूह है बीजेपी भेद पाती है या जेएमएम। तो अब राकेश आने वाले समय में जो चुनाव का निर्देश प्राप्त हुआ है कि 10 सितंबर के बाद पहले अंतिम सप्ताह में चुनाव की घोषणा हो सकते हैं, उसके बाद आचार संहिता। तो अब देखना होगा कि लगातार बैठकों का दौर जारी है, चाहे वो, चाहे वो बीजेपी के ओर से हो, चाहे जेएमएम और कांग्रेस महागठबंधन की ओर हो। जी राकेश।
संतोष, चूंकि अगर बात की जाए तिथियों के ऐलान के बारे में, लगातार जो सुगबुगाहट है लगातार मिल रही है, जानकारी भी मिल रही है कि 10 सितंबर के बाद तिथियों का ऐलान हो सकता है Jharkhand विधानसभा चुनाव को लेकर, तो तमाम राजनीतिक पार्टियां जो है Jharkhand में, क्या उनमें किस तरह की जो हलचल है वो देखने को मिल रही है? क्या वो मान रहे हैं कि वो चुनाव के लिए पूरी तरह से तैयार है?
बिल्कुल बिल्कुल चुनावी मोड में है। तो देखिए, बीजेपी कुछ दिन पहले कोर कमेटी का बैठक किया था, उसमें मुख्यमंत्री जो शिवराज सिंह थे उन, उनके साथ असम के मुख्यमंत्री और पूरा बीजेपी जितने हारे हुए सांसद या जीते हुए सांसद और विधायक और बूथ लेवल के कार्यकर्ताओं के साथ बैठक की है। वही जेएमएम लगातार कल्पना सोरेन एक्टिव मोड में है। हेमंत सोरेन जरूर जेल में बंद है, लेकिन कल्पना सोरेन जो स्टार प्रचारक के सूची में है, लगातार एक्टिव में है और जेएमएम और महागठबंधन का साफ घोषणा है कि हम लोग हेमंत सोरेन के चेहरा पर ही चुनाव लड़ेंगे। तो कहीं ना कहीं दोनों पार्टियां कमर कस ली है। अब आने वाले समय में चुनाव इक्यासी विधानसभा में जो जीत का समीकरण है, चाहे वो बीजेपी हो, चाहे जेएमएम हो, कांग्रेस और आरजेडी का गठबंधन हो, दोनों इसी विधानसभा में अपनी रणनीति बनाने में जुट गए हैं कि इस विधानसभा में आगे आने वाला समय में विधानसभा इक्यासी सीट है, उसमें किसकी जीत की डंका बज सके। जी राकेश।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया संतोष खबर पर जानकारी देने के लिए आपका। तो इक्यासी विधानसभा सदस्य वाली यहाँ पर झारखंड में विधानसभा चुनाव जो है तिथियों का ऐलान जो है सितंबर महीने में हो सकता है और ऐसे में देखना होगा कि किसकी रणनीति सबसे मजबूत होती है और उस रणनीति का हिस्सा क्या उन्हें सत्ता दिला पाएगा, देखना दिलचस्प होगा।